Hey, so hello everyone, this is CA Aakash Kandoi and I hope every one of you is doing absolutely amazing. In this video, मैं डिस्कस करने वाला हूँ एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम। एग्जाम हॉल के बाहर आते, पेपर छूट गया, 20 मार्क का छूट गया, 15 मार्क का छूट गया, 10 मार्क का छूट गया, ऐसे हर पेपर में छूट जाता है। फिर बोलते सर पास नहीं हुए, 10 मार्क से फेल हो गए, 5 मार्क से फेल हो गए। अब आप सोचो, सपोज आप CA final या CA inter जो भी एग्जाम दे रहे हो, सपोज उसमें ना 4 पेपर है, ठीक है, आप हर पेपर में ऐसे 10-10 मार्क का छोड़कर आ जाते हो, मतलब इफेक्टिवली आपने 40 मार्क्स का तो छोड़ दिया, बराबर। सर छोड़ के तो ना आता, छूट जाता है, वही एक ही बात है ना भाई, मैं तुमको ट्रिक बताऊंगा अटेम्प्ट कैसे करना है, तो सपोज छूट जाता है, चलो आपकी गलती नहीं, छूट जाता है, है ना। ऐसे हर पेपर में 10-10 मार्क का छूट जाता है, आपने 40 मार्क्स का तो अटेम्प्ट ही नहीं किया, बराबर। और सपोज खुदा ना खास्ता ऐसा राम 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 करके मैं बोलूं कि आप शायद 1-2 मार्क्स से पीछे रह जाओ, सोचो वो 40 मार्क का अगर अटेम्प्ट कर पाते, हो जाते ना पास, वो 40 में से 4 5 6 10 कुछ तो मिलता, हो जाते ना पास। बस मैं उसी आज प्रॉब्लम को पकड़कर उसके ऊपर बात करूंगा कि हमको पूरा पेपर स्टिपुलेटेड टाइम से भी कम टाइम में कैसे कंप्लीट करना आना चाहिए, ठीक है। बहुत सिंपल सी टेक्निक है, ट्राइड एंड टेस्टेड टेक्निक है। मैं बता रहा हूं, मेरा शायद अगर आप, मैंने C A, C F A जितना भी कर रखा है, मेरा जिंदगी में शायद ना एक ही याद पेपर है जिसमें मेरा 10-12 मार्क का छूटा होगा, बाकी मेरा हर बार पेपर टाइम से पहले कंप्लीट होता था। और मैंने ये देखा भी है काफी लोग का कंप्लीट होता है। अभी काफी लोग क्या बोलते हैं, सर हमारी स्पीड स्लो है, ऐसा नहीं होता भाई, इट इज अ टेक्निक जो मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। बट अगर उसके पहले चालू करने के पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फटाफट से जाके वो लाल बटन दबाओ, बेल का बटन दबाओ, ताकि जितने भी मेरे वीडियोस आए सबके अंदर आपको नोटिफिकेशन आ जाए, ठीक है। चलो तो हम बात करेंगे, जैसे अभी मैं ना एक रेफरेंस लेता हूँ CA final का, आप बाकी ये चीज हर एग्जाम में अप्लाई कर सकते हो, ठीक है, जो भी आपके एग्जाम हो वहां अप्लाई कर सकते हो। तो होता कैसा है CA final के अंदर, पेपर इज ऑफ 100 मार्क्स, लेकिन ड्यूरेशन कितना है, तो duration is duration is 180 marks, sorry duration 180 minutes, marks थोड़ी ना होता है भाई, हाँ 180 मिनट्स, 3 घंटे का पेपर होता है। और मार्क्स कितने हैं, मार्क्स होते हैं 100 मार्क, बराबर। अब इस 180 मिनट्स में से 20 मिनट्स बफर निकाल देने का। सर कहाँ चीज का बफर, पता ना एग्जामिनेशन हॉल के बीच में वो आए, आ, वो सर या मैडम जो भी रहते, टीचर वगैरह, वो आके तुम्हारा ऑटोग्राफ लेता है कि तुम आके बैठे, हॉल टिकट वगैरह चेक करता है, जो भी है, बराबर। तो 20 मिनट निकाल देने का, कभी पानी पिया तो पानी वगैरह पीला, छोड़ दे, वो 20 मिनट निकाल दे उसके अंदर, ठीक है। तो इफेक्टिवली तुम्हारे पास टाइम कितना बचा, 160 मिनट्स, बराबर। और पूरा वीडियो लास्ट तक देखना, बहुत काम का है। और तुम्हारे पास मार्क्स कितने हैं, 100 मार्क्स। तो ideally, ideally for each mark you have how many minutes, for each mark 1.6 minutes है आपके पास, फॉर ईच मार्क। क्या सर कैसे डिवाइड करके निकालना आएगा सीधा सीधा आंसर। इसका मतलब हर एक मार्क के क्वेश्चन के लिए आपके पास सिर्फ 1.6 मिनट्स होते हैं। तो सपोज अगर कोई क्वेश्चन 5 मार्क का है।
तो सर कितना टाइम देना चाहिए? इंटू 1.6 मिनट्स। तुमको समझता क्या, अगर करोगे तो वो आठ मिनट आएगा, एट मिनट्स मेरे हिसाब से, बराबर। सपोज दस मार्क का क्वेश्चन है तो सर कितना टाइम देना चाहिए? इंटू 1.6 मिनट्स, बराबर, तो 16 मिनट आपके पास। तो ऐसे ना एक रफ कैलकुलेशन हर क्वेश्चन में आपके माइंड में होना चाहिए। ऑफ कोर्स घड़ी पहन के जाना, घड़ी के बिना चले मत जाना येडी की तरह एग्जाम के अंदर, भाई घड़ी पहन के जाना। तो आपको मालूम है कि इस क्वेश्चन में मेरे पास आठ या सोलह मिनट है, ठीक है, जितना भी वेटेज है उसके हिसाब से। जब वो छह मार्क का क्वेश्चन है तो अंदाजा लगा लेना कि भाई नौ से दस मिनट है मेरे पास। अब होता क्या सुनना, सपोज आप क्वेश्चन अटेम्प्ट करो दस मार्क वाला, ठीक है, अगर आपका सोलह मिनट्स लैप्स हो चुका, लेकिन आप बोलोगे सर मेरा क्वेश्चन ऑलमोस्ट नाइंटी परसेंट कंप्लीट है, सिर्फ टेन परसेंट बाकी है, आपका क्वेश्चन नाइंटी परसेंट कंप्लीट है, सिर्फ टेन परसेंट बाकी है, तो आप कंप्लीट करने पे लग जाओ। आप बोलोगे सर टाइम एक्स्ट्रा लग रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, आपने पता है बीस मिनट बफर रख के रखा है, वो बीस मिनट बफर ये सब चीजों के लिए रख के रखा है मैंने, बराबर। तो अगर नाइंटी परसेंट कंप्लीट है, सिक्सटीन मिनट्स लैप्स होने के बाद, तो पूरा कंप्लीट कर लो, दो तीन मिनट लगेगा चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। लेकिन लेकिन कभी कभी होता क्या है, सपोज आप सपोज आपका है ना सोलह मिनट लैप्स हो गए, सिर्फ फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन कंप्लीट है, सिर्फ फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन कंप्लीट है, अब क्या किया जाए? अब आप बोलोगे सर, अब पता है सिचुएशन क्या होती है, आप बोलोगे सर अब घुस तो चुके, अब आधा छोड़ेंगे तो भी दिक्कत है और करे तो भी दिक्कत है। मैं बोलता हूं देख पचास टका क्वेश्चन ही कंप्लीट हुआ है, तुमको आइडिया आ जाता ना कि कितना बाकी है। तो अगर तुम्हारा है ना सिर्फ सिक्सटी फिफ्टी सिक्सटी परसेंट कंप्लीट हुआ है, मतलब कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन को दस मिनट और लगने वाला है, बराबर। तो मैं रिकमेंड करता हूं इसको छोड़ दे। हाँ छोड़ दे सर, कैसे? देख तेरे पास बीस मिनट का बफर है, है ना, लास्ट में आके सॉल्व कर ले। पता है क्यों? क्योंकि यहां से जितना भी एक एक मिनट तुम एक्स्ट्रा लोगे ना, जितना भी एक एक मिनट तुम एक्स्ट्रा टाइम कंज्यूम करोगे, तुम्हारा आगे वाला क्वेश्चन छूटेगा। और कभी कभी पता है क्या होता है, आगे पहुंचते पहुंचते मालूम पड़ता है कि जो आता था अच्छे से क्वेश्चन वो छूट गया। तो एक बार के लिए इसको छोड़ दे, एक बार के लिए लीव इट। मैं ये नहीं बोला एग्जाम में छोड़ देना, एक बार के लिए उसको रुको, रुक जाओ और आगे बढ़ते हुए चलो। पता है होगा क्या, जैसे आप रुक के आगे बढ़ोगे ना, आप टाइम टू टाइम कंप्लीट करते हुए चल रहे हो, और जैसे आप टाइम टू टाइम कंप्लीट करते हुए चल रहे हो, मैं बता रहा हूं आपको लास्ट में आपको मिलेगा इतना एक्स्ट्रा समय, क्योंकि आपने बफर रख के रखा है। फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग, हर क्वेश्चन में आपको ऐसा नहीं है कि पांच मार्क का क्वेश्चन है तो आठ मिनट जाएगा ही जाएगा, कुछ क्वेश्चन जल्दी भी सॉल्व हो जाते हैं, कुछ पेपर में एमसीक्यू आता है वहां आप टाइम बचाते हो, तो उसका जो बचा हुआ टाइम है लास्ट में वो क्यूमुलेट होके आप ये सारे क्वेश्चन में यूज कर सकते हो। This is my recommendation. तो अगर आपको कोई भी पेपर इस दुनिया कंप्लीट करना है तो जितने भी मार्क्स का पेपर है और जितने भी घंटे हैं, जितने भी मिनट्स है, वो लेकर चलो। उसमें से सबसे पहले आप ten percent of the time buffer निकाल देना। जितना भी टाइम बचेगा, जितना भी मिनट्स डिवाइड बाय मार्क्स आपको मिलेगा, हर मार्क के लिए कितना मिनट आपके पास है, उसी कैलकुलेशन से आप पेपर करते हुए चलोगे। टाइम टू टाइम चल रहा है, शाबाश।
90% हुआ है तो कोई दिक्कत, 80-90% हुआ है मतलब आपको बेसिकली और शायद 2-3 मिनट एक्स्ट्रा चाहिए, ले ले, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर 50-60% ही हुआ है, आपको लगता है कि यहां से मेरे को 5 से 10 मिनट और एक्स्ट्रा जाएगा, रुक जा, दूसरे क्वेश्चन पे जंप मार। आप बोलोगे सर ऐसे तो यार मेरा हर क्वेश्चन छूटता हुआ चलेगा, नहीं छूटेगा हर क्वेश्चन, हर क्वेश्चन बड़ा नहीं होता है। वो पता है करता क्या एग्जामिनर, एक ऐसा क्वेश्चन देगा जो तुम्हारा टाइम वेस्टिंग वाला ही क्वेश्चन है, वो होता इजी है लेकिन बहुत लेंथी होता है, और वो क्वेश्चन पेपर में दिया ही इसलिए होता है ताकि सारे बच्चे पेपर 100 मार्क का ना लिख पाए। तो शायद ये जो क्वेश्चन है जिसमें आपका 50 टका ही हुआ है टाइम खत्म होने के बावजूद, शायद वही वो क्वेश्चन है जो एग्जामिनर चाहता है कि तू पूरा अटेम्प्ट कर, तू पूरे पेपर छुड़-, छुड़वाए तेरा वो पेपर। तो अपने को यही, यही टेक्निक से बाहर निकलना है, बराबर, यही माया जाल से अपने को बचना है बस। तो माया जाल से बचने का तरीका है ये, बराबर। तो इसको आप डेफिनेटली एग्जाम में अप्लाई करना, मेरी गारंटी है आपका पेपर देखो कंप्लीट होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आए लाइक जरूर करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना, कमेंट भी कर देना आपका फेवरेट पार्ट कौन सा है, और अगर ऐसे ही किसी टॉपिक के ऊपर आपको चाहिए मैं वीडियो बनाऊं तो वो टॉपिक भी कमेंट कर दो, शायद आपके कमेंट के ऊपर अगला वीडियो बन जाए, राइट। और चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके रखना, ठीक है, क्योंकि ऐसे इंफॉर्मेशन मैं चाहता हूं कि मैक्सिमम लोग तक पहुंचे, राइट। सब्सक्राइब करो, जैसे मैं वीडियो लाऊंगा आपको मालूम पड़ जाएगा। Okay, thank you so much everyone, bye bye everyone, take care, see you all.